जय हिंद दोस्तों, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Paytm करो से Paytm मत करो, ये खबर इतनी तेज फैल रही है कि अभी एंटरिम बजट आया है, उससे तेज तो ये खबर फैल गई कि आरबीआई ने Paytm के मेजर बिजनेस ट्रांजैक्शन को रोक दिया है। आरबीआई का यह कहना है भाई 29 तारीख आखिरी डेट है, 29 फरवरी। क्या आप जानते हैं इसके बारे में? चलिए, आपने बहरहाल सुना भी होगा पूरे पूरे दिन में कि आखिर Paytm का ये हाल कैसे हुआ है। आप एक मेरा वर्जन भी सुन लीजिए। हम जिक्र करेंगे बहुत सारी चीजों के बारे में। नंबर वन, क्या आप जानते हैं कि ऐसा करने से कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा हमारे भारत के यूजर्स पे, Paytm के यूजर्स पे? चलिए ठीक है, क्या आपको पता है कि Paytm के स्टेक होल्डर में कहीं ना कहीं एक चाइनीज स्टेक होल्डर है? क्या आरबीआई को इस बात की भनक लग गई थी क्या? चलिए ठीक है, यह भी हम बताएंगे। क्या आप ये जानते हैं कि Paytm के इस सर्विसेज में क्या-क्या बैन हुआ है, क्या-क्या रोका गया है? क्या आपका पैसा डूब सकता है? क्या आप कब तक अपना पैसा निकाल सकते हैं? बहुत सारे सवाल मुझे लगता है कि अभी आपके मन से निकले नहीं होंगे। चलिए डिटेल में जानते हैं इस पूरे वीडियो में कि आखिर हुआ क्या है। अम, अम, मतलब Paytm तो एक, एक इमोशन बन चुका था। Paytm वो कंपनी है जो कि आपदा में अवसर ढूंढ ली थी। Paytm ने डीमोनेटाइजेशन के टाइम पर एक कंपनी निकाली। Paytm वो कंपनी है जो कि 2017 में आरबीआई ने इसको पे, paytm payment bank सर्विसेज को एक लाइसेंस ऑथराइज किया था। मतलब लाइसेंस ऑथराइजेशन का मतलब यह है कि उस टाइम पर 2017 में आरबीआई ने Paytm को एक बैंक घोषित कर दिया था। बोले तो आप Paytm savings account, transactions, debit, credit सब कुछ कर सकते थे। लेकिन ऐसा क्या हो गया भैया कि 2024 में आके आरबीआई को कहना पड़ा कि बस करिए, बस करिए, अब कोई ट्रांजैक्शन मत करिए। आखिर क्यों, किस लिए, जिक्र करते हैं इसी के बारे में। लेकिन उससे पहले मैंने आप सभी को हर वक्त यह कहा है कि प्लीज जिस मोड़ से आप गुजर रहे हैं, हम गुजर चुके हैं, वो गड्ढे हमें पता है। आइए one to one personal mentorship से हम जुड़ते हैं। अभी देखा ना आपने परीक्षा पे चर्चा, नरेंद्र मोदी जी ने क्या बोला, आपने कोटा का हाल देखा है। यार वो मेंटोरशिप बहुत जरूरी है। आप कोर्स ले लो, पचास हजार, साठ हजार, एक एक दो दो लाख का कोर्स ले लो, लेकिन मेंटोरशिप भी लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी वन टू वन मेंटोरशिप। मुझसे जुड़िए, चाहे आप कॉलेज से हैं, फुल टाइम है या जॉब के साथ साथ तैयारी कर रहे हैं, मुझसे जुड़िए, बहुत इंपॉर्टेंट है मेंटोरशिप। और बच्चे जुड़ते हैं मुझसे, नीचे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म लगाया है मैंने, जाइए उसमें अपना नाम और डिटेल मेंशन करिए, टेलीग्राम पे आके हाय बोलिए, आइए बात करिए। यार बात करने से बहुत कुछ बदलता है।
चलिए, Paytm की खबर सुनते ही हर तरफ मीडिया में, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, हर तरफ ये, ये ऐसी खबरें आ गई हैं कि Paytm के शेयर धड़ाम से गिर चुके हैं, 20% गिर चुके हैं। कहां Paytm के शेयर हजार में हुआ करते थे और अब जो Paytm के शेयर लगभग ट्रिपल डिजिट में आ चुके हैं, 20% डैमेज कर दिया है। आरबीआई ने ऐसा क्या किया है, क्यों किया है, ये सब बात करेंगे, चाहे वो कोई भी न्यूज़पेपर हो गया, हर तरफ ये मामला चला आ रहा है। सबसे पहले ये देखते हैं कि आरबीआई ने किन किन चीजों पर रोक लगा दी है। आइए समझते हैं इसको। नंबर वन, आरबीआई ने यह कहा है कि 29 फरवरी ये आपकी आखिरी तारीख होगी जब आप किसी नए यूजर को लेंगे, नहीं लेंगे, ट्रांजैक्शन होगी। 29 फरवरी के बाद कोई भी नई ट्रांजैक्शन नहीं होगी। 29 फरवरी के बाद कोई भी नया यूजर आप नहीं अपलोड करेंगे। 29 फरवरी के बाद कोई भी आधार लिंक सेवाएं नहीं होगी। 29 फरवरी के बाद फास्टैग्स नहीं चलेंगे। 29 फरवरी के बाद कोई भी ऐसी डेबिट क्रेडिट कुछ भी अगर आपको अमाउंट निकालना है, ये करना है, वो करना है, वो नहीं हो पाएगा। मतलब कि जो ग्राहक हैं वो अपना पैसा नहीं डाल पाएंगे, पैसा निकाल सकते हैं लेकिन नया पैसा नहीं डाल पाएंगे, वॉलेट सर्विसेज नहीं चलेगी। ये सारी बातें होने वाली हैं 29 फरवरी तक। ये आरबीआई ने एक बहुत मेजर रूल कहा। लेकिन आरबीआई ने यह भी कहा है, जैसे गोल्ड लोन हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया और डिजी गोल्ड हो गया, म्यूचुअल फंड्स हो गए, लोन्स हो गए, इसके बारे में आरबीआई ने अभी खुलकर कुछ बात नहीं की है। हालांकि जो विजय विजय शेखर साहब हैं, Paytm के जो मालिक हैं, उनका ये कहना है कि हम आरबीआई के गाइडलाइंस को ध्यान में रखेंगे और पूरी तरीके से निर्वहन करेंगे जो भी आरबीआई ने कहा है। लेकिन ये सिचुएशन आई क्यों, वो जानते हैं हम लोग। यहां पर आते हैं सबसे पहले कि इसका यूजर्स पे कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। दोस्तों, आपको पता होगा कि Paytm पे 100 मिलियन से भी ज्यादा यूजर हैं। आप इमेजिन नहीं कर सकते हो, एक मिलियन में 10 लाख, 100 मिलियन यूजर्स हैं Paytm पे। ये तो ठीक है, जो Paytm पे सेकंड बिगेस्ट सर्विसेज है ना, वो है फास्टैग। फास्टैग आपको पता ही होगा, फास्टैग तो गाड़ी वाला। फास्टैग में 8 मिलियन यूजर्स हैं, 80 लाख यूजर्स हैं फास्टैग के लिए। आखिर क्या होगा? Paytm एकमात्र ऐसी कंपनी है जो कि यूपीआई के मामले में सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शंस Paytm से ही होते हैं। पहले तो कैशबैक्स भी आते थे, लेकिन बहरहाल आजकल कैशबैक्स नहीं आते हैं, आजकल टोपी पहना दी जाती है। लेकिन Paytm गांव-गांव, गली-गली, शहर-शहर, मोहल्ले-मोहल्ले, हर तरफ। इनफैक्ट अभी पीएम मोदी जब इमैनुअल मैक्रोन आए थे, जयपुर गए थे, उन्होंने वहां Paytm करके सबके सामने दिखाया था। तो इस लेवल की एडवर्टाइजमेंट हो रही है। विजय सर जो हैं, जो इसके मालिक हैं, वो काफी क्लोज संबंध है पूरे के पूरे एनडीए गवर्नमेंट से। इनफैक्ट एक न्यूज़पेपर में तो Paytm का अपना एड निकाला, उसमें पीएम मोदी की फोटो लगा दी थी। इस, इस लेवल का संबंध है। लेकिन ऐसा क्या हो गया? क्या वो संबंध आएंगे इनको बचाने? क्या एनडीए गवर्नमेंट आएगी बचाने? जिक्र करते हैं, देखते हैं कि और क्या-क्या हुआ है, आखिर कितना बड़ा इंपैक्ट हुआ है।
मल्टीपल वार्निंग्स, आखिर इन्होंने किया क्यों है? आपके मन में अब तक तो सवाल आ ही रहा होगा कि भैया आप इतना तो बता दिए, अब ये बता दीजिए कि आखिर क्या गलती क्या है Paytm की। अब मैं आपको गलतियां गिनाना शुरू करता हूं। नंबर वन, जैसे लाइसेंस मिला Paytm को 2018 में ही, 2018 में ही आरबीआई ने Paytm को ये स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस दी कि भाई तुम लाइसेंस मिल गया है, आप एक बैंक हो गए हो, आप, आप अपनी केवाईसी कंप्लीट करो, आप अपने फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करो। लेकिन Paytm ने, Paytm के कान में जू नहीं रहेंगी। साथ ही में आइए भाई साहब, अब 2022 में आते हैं। 2022 में भी आरबीआई ने कहा कि भाई आप नए यूजर्स को मत लेकर आओ। क्यों? क्योंकि आप नॉन कंप्लायंट हो, आप बैंक हो, आपको कंप्लायंस होना बहुत जरूरी है आरबीआई के रूल्स नोटिफिकेशन के द्वारा। नहीं हुआ। अच्छा ठीक है भाई साहब, पिछले नवंबर 2000 अक्टूबर 23 में Paytm पर 5 से 6 करोड़ का फाइन भी लगाया गया था, तब भी Paytm नहीं माना। और इन सबके पीछे, और अब जाकर फिर से आरबीआई ने इस एंटरिंग बजट के ही दौरान पे Paytm पर एक सख्त कार्रवाई की है और कुछ सर्विसेज तो इनकी रोक दी गई हैं। और सबसे बड़ा रीजन कुछ आपको मैं बता देता हूं। नंबर वन, Paytm का अभी तक केवाईसी कंप्लायंस नहीं हुआ है, क्योंकि ऐसी खबरें आ रही हैं। नंबर टू, इनकी जो आईटी सर्विसेज हैं वो काफी ज्यादा ढीली हैं और अपने आईटी सर्विसेज के कंप्लायंस को इन्होंने अब तक कंप्लीट नहीं किया है। नंबर थ्री, जो Paytm की पेरेंट कंपनी है 197 कम्युनिकेशन, ठीक है, जो Paytm कंपनी उसका नाम है पे, पे, paytm bank services, paytm, paytm payment services, हाँ, तो जो 197 कम्युनिकेशन जो पेरेंट कंपनी है उसमें और जो Paytm पेमेंट सर्विसेज है काफी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं। मतलब पता ही नहीं है कि हम कंप्लायंट हैं, कौन हमारा स्टेक होल्डर है। आरबीआई का कहना है कि भाई आप लोग एक दूसरे से पहले कंप्लायंट होइए, और आरबीआई का यह भी कहना है कि आप लोगों ने आरबीआई को अपडेट करने में काफी टाइम लगा दिया है और वो बहुत डीले लगा रहे हो आप। ये तो हो गया। साथ ही में आरबीआई का यह भी कहना है कि भाई आप लोग जो है वो मतलब बैंक होने के बाद इतनी प्रोकास्टिनेशन और इररिस्पॉन्सिव बिहेवियर क्यों कर रहे हो? तो देयरफॉर आरबीआई का कहना था कि भाई हमारे लिए हमारी जनता बहुत प्यारी है, हमारी जनता अगर आपके अकाउंट में पेमेंट पैसा डाल रही है तो हमें यह इंश्योर होना पड़ेगा ना कि वो पैसा सुरक्षित है। इस वजह से हम आपको ये नोटिस भेजते हैं। बार बार Paytm ने इस नोटिस को दरकिनार किया, अवॉइड किया, प्रोकास्टिनेट किया, डिले किया, नोटिस पे नोटिस भेजा गया, लेकिन आज जाके वो कर्मा रिपीट हो रहा है। वो सारा कर्मा आज जाके एक बार बरस पड़ा और 29 फरवरी को आखिरी डेट दे दी गई कि लो अब कर लो, जब तक तुम कंप्लायंट नहीं हो ये मामला। अच्छा, एक और क्या चीज है, एक चीज और नजर आई थी कि Paytm में चाइनीज स्टेक होल्डर, आपने अली बाबा का नाम तो सुना होगा। Paytm ने, आरबीआई ने Paytm को बार बार कहा है कि एक बार डिटेल में बताओ कि आपके स्टेक होल्डर्स हैं कौन। तो Paytm के कुछ चाइनीज इनडायरेक्टली स्टेक होल्डर हैं, जैसे कि अली बाबा का एक वेंचर है जो कि पता नहीं एटकिंसन क्या नाम है उसका, वो डायरेक्टली इन्वॉल्व है इसमें। तो आपको पता ही है कि चाइना वाला जब इसमें आ जाता है तो फिर फिर एक नेशनलिस्ट भावना आ जाती है कि भाई आप चाइना से क्या कर रहे हो। कहने का मतलब यह है कि Paytm के पास इतना पूंजी है, जनता का डेटा है, वो डेटा एक चाइनीज कंपनी के पास, एक चाइनीज ऑफिशियल के पास भी जा रहा है, एक चाइनीज प्राइवेट फर्म में जा रहा है। यह सख्त गलत है, जिसके बारे में Paytm ने आरबीआई को जिक्र ही नहीं किया, बता ही नहीं किया। इसलिए आरबीआई बहुत नाराज है Paytm से भी कि भाई बताओ क्या है तुम लोगों का। और ये भी कहते हैं कि लगभग आठ से नौ परसेंट का स्टेक है उस चाइनीज कंपनी का इसमें। तो विजय शंकर साहब, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये बहुत कुछ ऐसी चीज है जो कि इन्होंने डिटेल में खुल के ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन की है आरबीआई के साथ। ये कुछ बहुत बड़ा रीजन है। और कुछ बचता है, मैं और कुछ देख लेता हूं। मैंने बड़ी डिटेल में शिद्दत से नोट किया था ये मामला। I think we have covered everything. Rest एक सवाल है आप लोगों के लिए, uh, ये है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव में जो अभी परेड हुई है, क्या हुई है परेड, एक सवाल आ चुका है आप लोगों के लिए। ये देखिए, 1950 रिपब्लिक डे परेड हेल्ड हुआ था इरविन एमटी थिएटर ऑपोजिट पुराना किला। अब ये दूसरा सवाल है, अब नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं कि सही जवाब कौन सा है। ठीक है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए टेस्टाथॉन टेस्ट सीरीज मार्केट में आ चुकी है, आप लोग जरूर उसको एनरोल करिए। मैं हूं वहां पर, मेंटरशिप भी मिलेगी, लेकिन टेस्टाथॉन टेस्ट सीरीज को आप लीजिए। जय हिंद सेवनटीन एस नाम का कोड यूज होगा, मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। आई होप चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद और जय भारत।